आपने जब मोस्टली देखा होगा website पे कि जब आप एक website ओपन करते हैं तो आपके सामने इस किस्म का एक मैसेज आता है जो कि आपकी cookies को इस्तेमाल करने की इजाज़त मांगता है। तो ये क्या होता है? लोग इसको एक्सेप्ट करते हैं और कोई नहीं भी करते, मगर पता नहीं होता कि ये किस किस्म का एक्सेप्ट आपसे परमिशन मांगी जा रही है। तब ये क्या है cookies? देखिए, cookies एक ऐसी फ़ाइल है जो कि आपके कंप्यूटर के लोकल डिस्क के अंदर होती है, समझ लें आपके हार्ड डिस्क के अंदर होती है। अब ये किस किस्म की फ़ाइल होती है? cookies से मुराद यहाँ पे कोई खाने वाली चीज़ नहीं है, एक ऐसी फ़ाइल जो कि आपकी रिसर्च, आपकी सर्च, आपकी हिस्ट्री समझ लें एक छोटी, वो सेव करती है, जिसके अंदर आप क्या सर्च करते हो, क्या आप देखते हो, किस वेबसाइट्स पे जाते हो, तो सो इस किस्म की आपकी जो इन्फॉर्मेशन होती है वो इस cookies फ़ाइल के अंदर सेव होती है। अब बात आ रही थी यहाँ पे कि ये वेबसाइट्स आपकी ये cookies को इस्तेमाल क्यों करना चाहती हैं। देखें, एक website आपका बिहेवियर समझ लें, आपकी सर्च, आप क्या पसंद करते हैं, आप नहीं पसंद क्या करते हैं, इस चीज़ के बारे में अगर एक website को पता चल जाए तो उसके लिए ये हेल्पफुल नहीं रहेगा कि मेरा जो आने वाला यूज़र है मेरी website के ऊपर, मेरा यूज़र जो आ रहा है उसको क्या पसंद है और क्या नहीं पसंद है, और उससे रिलेटेड जो वो सर्च करके आया है उससे ही रिलेटेड उसको चीज़ें दिखाई जाएँ, तो ये उस website के लिए बड़ा बेनिफिशियल रहेगा। तो वो आपकी cookies की एक्सेप्ट इस वजह से आपसे मांगते हैं कि आपकी सर्च इससे पहले आप क्या-क्या देख के आए हो, क्या आपने नहीं देखा है वगैरह वगैरह, उससे रिलेटेड डेटा आपका लेके फिर अपनी website पे आपको वही चीज़ें शो करवाएं। सो ये इसका पूरा पर्पस होता है। अब बात आ रही थी एक्सेप्ट करना चाहिए नहीं करना चाहिए। हमारे पासवर्ड्स वगैरह तो इस cookies के अंदर सेव नहीं होते। जी हाँ, पहले होते थे, अब ऐसा नहीं है। दिन ब दिन टेक्नोलॉजीज़ आगे जा रही हैं तो प्राइवेसीज़ भी अच्छी होती जा रही हैं। तो cookies के अंदर आपकी कोई पासवर्ड, ईमेल्स वगैरह नहीं होती, वो सिर्फ आपकी रिसर्च समझ लें, सर्च समझ लें, इस किस्म का एक पूरा डेटा होता है जो कि स्टोर किया जाता है। तो इससे मुराद आप मर्ज़ी आपकी एक्सेप्ट करना चाहें या नहीं करना चाहें, ये कोई बड़ी बात नहीं होगी। सो ये थी इसकी पूरी साइंस। आई होप आपको समझ में आ गई होगी। तो इसी तरीके से Apna Fahad को फॉलो करते रहें और अपनी नॉलेज में इजाफा करते रहें। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.